नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल्स हैं जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमने देखा मार्केट ने जो आफ्टरनून सेशन था तब तक मार्केट ने एक कंसोलिडेशन को कंटिन्यू रखा, प्राइसेस बहुत ज़्यादा नीचे नहीं गए। इवनिंग सेशन जैसे ही स्टार्ट हुआ मार्केट ने एक स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश करी, पर जो इसका इंट्राडे का जो हाई लेवल हाई प्राइस था वो ये ब्रेक नहीं कर पाया और मार्केट में यहाँ से करेक्शन स्टार्ट हो गया और प्राइसेस जो थे वो 47,080 का एक लो दिखा के थोड़ी सी रिकवरी करने के बाद मार्केट जो था क्लोज हो गया। <clears throat> आज हमने देखा as expected flat to negative trading मतलब ओपनिंग होने के चांसेस थे, वैसा ही हुआ। मार्केट खुला, थोड़ा सा और करेक्शन दिखाई, रिकवरी, फिर मार्केट अभी नीचे, अभी करंटली जहाँ ट्रेड कर रहा है वो प्राइस है 47,152। कौन से लेवल्स रहने वाले हैं आगे, कौन से इंपॉर्टेंट रहेंगे और आ, किस तरीके से मार्केट इस ट्रेंड को आगे ले जा सकता है। देखिए आज इवनिंग में कुछ इंपॉर्टेंट डेटाज हैं तो उन्हें हमें किस तरीके से हम कंसिडर कर सकते हैं इस पर भी हम थोड़ी सी बात करेंगे। थोड़ा आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके से मार्केट में एक ट्रेंड जो है वो बन रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें, देखिए क्यों गोल्ड का ट्रेंड हमारे लिए अभी बहुत इंपॉर्टेंट है। मार्केट में यहाँ से एक स्ट्रेंथ बनी, हालांकि गोल्ड ने यहाँ तक एक स्ट्रेंथ को इंडिकेट किया हुआ था। देखिए जब तक मार्केट में गोल्ड में एक स्ट्रेंथ थी, सिल्वर ने भी एक स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश करी, सिल्वर को भी एक सपोर्ट मिल चुका था, पर वो उस स्ट्रेंथ मतलब एक अपसाइड जोन में एंटर नहीं कर पाई। एक रेजिस्टेंस था जिसके नीचे सिल्वर ने अपने आप को होल्ड करके रखा। नेक्स्ट डे हमने देखा गैप डाउन ओपनिंग और मार्केट जो था और नीचे नीचे जाने पे इसने इंट्राडे जो प्राइस था 47,400 कंसोलिडेशन के लिए, वहाँ पर बिल्कुल अपने आप को होल्ड रखा और मार्केट ने एक और डाउन साइड दिखाई जिसमें इसने 47,200 जो इसमें एक सेलिंग प्रेशर का लेवल है वो मार्केट ने ब्रेक किया। और तब से अभी तक हम देख रहे हैं मार्केट में कोई बहुत मेजर रिकवरी स्ट्रेंथ ऐसा कुछ भी अभी नज़र नहीं आ रहा। और इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या हमें यहाँ पर दिख रही है, गोल्ड ने जो स्ट्रेंथ दिखाई थी वो सारी की सारी लूज हो चुकी है। ये अभी हमें पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे नज़र आ रहा है। इस चीज़ को देखते हैं ये कितना इफेक्टिव है ये चीज़ जो अभी हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे देख रहे हैं। अगर हम बात करें एक घंटे के टाइम फ्रेम पे तो यहाँ पर अगर हम देखें तो गोल्ड के प्राइसेस में एक सेलिंग, धीरे धीरे प्राइसेस ने ऊपर जाने की कोशिश करी। इस पूरे पार्ट में बहुत स्ट्रांगली गोल्ड ने अपने आप को होल्ड करके रखा, एक सपोर्ट बेस क्रिएट किया, ऊपर जाने की कोशिश करी, पर ऊपर में आ, ये चीज़ कंटिन्यू रह सकती थी। दो जगह इसने एक रेजिस्टेंस फेस किया। पहला कि मंथली क्लोजिंग है और जो लास्ट मतलब इसी महीने का जो हाई प्राइस लगाया हुआ है गोल्ड ने यूएसडी में, वो ब्रेक करना देखिए इतना इजी नहीं रहता कभी भी मार्केट के लिए। हो सकता है कि वो ब्रेक हो जाता, पर प्रोवाइडेड कि सिल्वर सपोर्ट करे उसे। सिल्वर ने सपोर्ट नहीं किया, मार्केट ने यहाँ से एक थोड़ा सा एक जो स्ट्रेंथ थी वो लूज होती हुई नज़र आई। ठीक है, अभी और एक चीज़ और थी गोल्ड में जो हमने ऑब्जर्व करी थी कि गोल्ड में ऑलरेडी एक इस तरीके का ट्रेंड देखा गया था कि ओवरबॉट कंडीशन में कॉमेक्स पर इसने कई बार ऐसे इंडिकेशन दिए हैं कि ओवरबॉट कंडीशन में, पर सेलिंग के लेवल कहीं भी नज़र नहीं आ रहे थे पिछले कुछ दिनों से। तो वो फाइनली कल मार्केट ने इसमें एक वापस एक सेलिंग प्राइस में एंटर किया है, सेलिंग लेवल में एंटर किया है। अभी आ, देखना होगा आगे किस तरीके से मार्केट अपने ट्रेंड को ले जाता है। करंट प्राइस 47,166। और थोड़ा सा आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो मार्केट में एक डिप के बाद मार्केट में एक स्ट्रेंथ, कंसोलिडेशन, ये पूरा एरिया, वहाँ से मार्केट में क्रैश और फिर एक स्ट्रेंथ, यहाँ से मार्केट वापस उन्हीं लेवल्स पे आता हुआ जो इसका ये एक सपोर्ट बेस है। देखिए बहुत मुश्किल रहेगा मार्केट के लिए जब तक कि कुछ कोई मेजर एक सपोर्ट ना मिल जाए, चाहे किसी न्यूज़ के वजह से या फिर कोई एक टर्न आना शुरू हो जाए। जब तक ऐसा कुछ नहीं होता तब तक गोल्ड में बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड है कि एक मेजर डिप गोल्ड में लगने वाला है। ठीक है, करंट प्राइस 47,161। लेवल्स को अभी हम डिस्कस करेंगे और थोड़ा सा आगे चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। यहाँ अगर हम देखें तो गोल्ड में एक selling step by step down trend down trend, यहाँ से मार्केट में स्ट्रेंथ, यहाँ कंसोलिडेशन, एक और क्रैश, गोल्ड ने एक रिकवरी दिखाई। यहाँ पर अगर आप देखें ना डेली टाइम फ्रेम पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन है। स्ट्रॉन्ग क्यों है उसमें मैं आपको रीज़न बताता हूँ। ये जितना भी ये पार्ट है यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये आ, ये पूरा का पूरा इसका एक सपोर्ट बेस बना हुआ है। इसके ब्रेक होने के पहली चीज़ के चांसेस बहुत ज़्यादा बनते जा रहे हैं जिस तरीके से मार्केट ने अपने आप को होल्ड किया हुआ है। एक, क्योंकि एक चीज़ और है, बहुत सारे ट्रेडर्स के यहाँ पर स्टॉप लॉस भी लगे हुए होंगे, तो ये ब्रेक होना लगभग ऑब्वियस सा अभी लग रहा है कि चार्ट्स पे बहुत इजी रहेगा मार्केट के लिए ब्रेक होना। एक परसेंट चांस है कि मार्केट यहाँ से टर्न ले सकता है ऊपर जाने के लिए, तो उसके लिए हमें किस तरीके से हम काम कर सकते हैं। और एक चीज़ और, जिस जिस इवेंट की हम बात कर रहे थे, छः बजे एक डेटा है, साढ़े छः बजे एक डेटा है, तो इन दोनों का इम्पैक्ट कैसे पड़ सकता है और अगर कुछ ऐसा मेजर इम्पैक्ट इसका गोल्ड पे पड़ता है तो हम कैसे ट्रेड करें। देखिए यहाँ पर एक चीज़ होती है जो मैं आपको हमेशा बताने की कोशिश करता हूँ कि मॉर्निंग सेशन में यूजुअली आप अवॉइड किया कीजिए एटलीस्ट तीन या चार बजे तक ट्रेड करना, ठीक है। उसके बाद तीन चार बजे के बाद इवेंट जो है, मतलब डेटा जो है वो छः बजे साढ़े छः बजे है, तब तक हमें थोड़ा सा ट्रेंड क्लियर हो जाता है इंट्राडे में और स्टॉप लॉस लेवल कुछ रिवाइज होकर fresh stop loss, fresh target, market किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ये सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से क्लियर होनी शुरू हो जाती हैं। अगर डेटा आपके फेवर में आता है या मार्केट रिएक्ट करता है आपके फेवर में, अगर हम शॉर्ट सेलिंग में हैं, तो ऑब्वियसली हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मार्केट उस डायरेक्शन में फ्लो करेगा जिसमें हमारा ट्रेड है, ठीक है। इन केस वो रिवर्स एक डायरेक्शन दिखाने की कोशिश करता है तो मैं इतना ज़रूर कहूँगा मार्केट का डेटा का इम्पैक्ट जैसा भी हो, स्टॉप लॉस ज़रूर मेंटेन करके चलें। और क्योंकि आज थर्सडे है और कल फ्राइडे है, ये दोनों दिन मैं ये समझता हूँ कि जब तक पिछले तीन दिन में हमने कोई मेजर मूवमेंट आती हुई नहीं देखी गोल्ड में, तो इन दो दिन में कोई मूवमेंट अच्छी ज़रूर आ सकती है। किस साइड रहेगी ये कहना थोड़ा सा अभी देखिए, अभी चार्ट्स को देखते हुए डाउन साइड के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं, पर अगर, क्योंकि कई ट्रेडर्स ऐसे हैं, व्यूअर्स ऐसे हैं जो लाइव सेशन में मुझसे क्वेश्चन करते हैं कि उसका इम्पैक्ट कैसे होगा, मैं आ, मतलब कि ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, ये तो एक बिल्कुल स्पेकुलेशन हो जाएगी, मैं कहीं भी कह दूँ, उसका कोई बेस नहीं है कि मैं अगर कहूँ कि ऊपर जाएगा तो ऊपर क्यों जाएगा, मेरे पास कोई ऐसा कोई डेटा नहीं है जिसकी वजह से मैं ये बता पाऊँ कि ऊपर जाएगा, ठीक है। जिस साइड भी जाए हमारे पास एक ही टूल है, स्टॉप लॉस को मेंटेन करना, स्ट्रिक्टली मेंटेन करना, उसके अलावा हमारे पास कुछ नहीं है, ठीक है। और वही एक चीज़ है जो हम कर सकते हैं। सॉरी, एक घंटे के टाइम फ्रेम पे चलते हैं, वहाँ देखते हैं कि अब कौन से लेवल्स हैं जो हमारे लिए इसमें हेल्प कर सकते हैं। पहली चीज़ जो कि ये वाला जो बेस प्राइस है, ये मार्केट में ब्रेक होना काफ़ी ज़्यादा पॉसिबल लग रहा है। यहाँ से और सत्तर रुपये नीचे कल का लो ब्रेक हो जाएगा और लगभग एक सौ बीस रुपये नीचे लास्ट वीक का लो ब्रेक हो जाएगा, तो आ, मतलब इस पूरे पोर्शन का, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें हैं जो मार्केट ब्रेक कर सकता है, चांसेस काफ़ी ज़्यादा है। अब आ, जहाँ पर इसे एक मेजर सपोर्ट मिलने के चांसेस हैं, वो प्राइस है forty six thousand six hundred. ठीक है, forty six thousand six hundred यहाँ पर। तो इसका next support level, major support level वो यहाँ पर है। मार्केट में कोई भी करेक्शन आती है, हो सकता है कि 800, 700 के आसपास मार्केट थोड़ा अपने आप को होल्ड करने की कोशिश करे, क्योंकि 600 के नीचे अगर मार्केट सस्टेन कर गया तो मार्केट में और एक मेजर डिप लगने के चांसेस बनने लग जाएंगे, जिसमें ये वाला लो प्राइस भी ब्रेक हो सकता है, जो भी इसने लास्ट टाइम 46,000 ब्रेक करके जो भी लो प्राइस इसने टच किया था, तो वो भी ब्रेक होने के चांसेस चार्ट्स पे बन जाएंगे। तो ये पहला मेजर सपोर्ट लेवल है। ठीक है, बात करते हैं कि ऊपर अगर मार्केट जाने लगता है, क्योंकि अभी इसने ऑलरेडी जिस प्राइस की हम बात कर रहे थे 47,200, इस प्राइस को मार्केट ने ऑलरेडी ब्रेक किया हुआ है, तो अब जो नेक्स्ट है वो थोड़ा सा ज़्यादा नीचे है। ऊपर में कौन-कौन सा लेवल है? एक इंट्राडे में एक प्राइस लेवल है जो मैं थोड़ा सा इंपॉर्टेंट समझ रहा हूँ अभी, वो है 47,360। देखिए, आपकी अगर कोई फ्रेश पोजीशन हो तो मैं ये समझता हूँ कि इस प्राइस पे आपका स्टॉप लॉस लगना थोड़ा सा ज़्यादा जल्दबाजी रहेगी। आपको ये वेट करना चाहिए कि मार्केट एक बार 47,000 और ब्रेक कर दे, आप अपना स्टॉप लॉस तब यहाँ पर आप लाइए। ठीक है, दूसरी चीज़ कि अगर मार्केट ऊपर जाने लगे तो एक स्टॉप लॉस जो स्ट्रिक्टली मेंटेन करके चलना है वो है 47,670। कल तक ही हम 770 की बात कर रहे थे, आज 670 है। तो इस प्राइस पे हम अपना स्टॉप लॉस मेंटेन करके ज़रूर रखें। ठीक है, ये प्राइस ब्रेक हुआ गोल्ड में आ, कुछ टाइम के लिए एक बहुत अच्छा उछाल देखने को मिल सकता है, क्योंकि मार्केट जिस प्राइस पर है यहाँ पर फिर वापस एक सपोर्ट का मिलना काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ इसमें ले आएगा। और साथ ही साथ सिल्वर में भी फिर उम्मीद है कि जो प्राइस लेवल हम बात कर रहे हैं रेजिस्टेंस की, वो ब्रेक हो चुके होंगे। तो ये कुछ लेवल है, जिस तरीके से इनकी इंपॉर्टेंस है वो हमने डिस्कस की, किस तरीके से हम ट्रेड कर सकते हैं वो हमने थोड़ा डिस्कस किया। और कोई अगर आपका क्वेश्चन हो तो वो आप लाइव सेशन में मुझसे पूछेगा। तो ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।